अहां जी बेटे, लास्ट क्लास देंदर आपा सेल डिस्कस कार रहे सीगे, अनिमल सेल, मतलब आपा यूख्रेयोटिक सेल शुरू कार ले आ सीगा, यूख्रेयोटिक सेल देंदर, मैं थो नूँ क्या सी, आपा एक वारी अनिमल सेल दे अकॉर्डिंग चलांगे, जिड़े अ सेल जाके वो और इस्कस करांगे, ठीके, हजी मैंने सिरफ एक अनिमल सेल दाइग्राम ड्रॉग इता सीगा, येस, अकॉर्डिंग तु बैट स्ट्रूक्चर, सेल दा, यूख्रेयोटिक सेल दे स्ट्रूक्चर दे अकॉर्डिंग, आपा ने फिर्स्ट अफ आल, सेल मेंब मेंब्रेन है, जिदा बाई लेयर मॉडल है, मैं पिछलिया क्लासिस नो रिव्यू करा रही है, बाई लेयर फॉस्फोलिपिड मेंब्रेन इस प्रेजेंट आउटसाइड दा सेल, सेल दे सेंटर दे अंदर अपा क्या सेगा, डबल लेयर नूकलियस प्रेजेंट है, जिरे नूकलियो प्लाजम है ते अंदर जिनाटिक मेटीरियल प्रेजेंट या पने लास्ट क्लासिस दे अंदर कार ले आसेगा, आज बेटे अपाने नेक्स्ट चाल देयां साइटो प्लाजम, हूं देखो अपने बिगनिंग दे अंदर कि हा, कि अपा सेल दे अंदर कोई भी से या चाहिए ब्लाट सेल या चाहिए अनिमल सेल ने, अप लिए तिन चीज्जां डिस्कस करांगे, cell and valve discuss करांगे cell and valve तो बाद अपा ओधा genetic material discuss करांगे यानि कि ओधा nucleus discuss करांगे अगर है था नहीं है था ओधा सिरफ genetic material discuss करांगे third is cytoplasm अज आपा की discuss करने है cytoplasm cytoplasm एक दिन चुन नहीं पूरा होगा यह अंदर अपा सारी और्गेनल्स discuss करांगे ठीक है तो जिवे अपा one to two organelles डेली कर लिया अगर आँगे ठीक है clear ता जब आपा cytoplasm discuss कर रहे हैं today we are going to discuss is cytoplasm of the set किसे भी बच्चे नूँ cell membrane या cytop या nucleus चोई भी doubt है तो तुसे में ख्लास तो बाद पुछ लियो या next class तो पहले पुछ लियो whatsoever जिवे भी थो नूँ पसान दो या उमें पुछ लियो but हून मैं next is coming week दे अंदर एक test जड़ा है और रखोंगे clear हून अपने कुल cytoplasm आ गया अगर मैं cytoplasm नो define करां ता cytoplasm की है cytoplasm आ फेरा पाइक cell बना लने या जल बाहर में बनाता cell membrane जल दे अंदर में बनाता genetic material nucleus बनाता cell दा बाक्की जड़ी space बाच गी न the space in a cell between cell membrane and nucleus of the cell that is filled with cytoplasm that is filled with cytoplasm cell दे अंदर nucleus थे cell membrane दे विचका जड़ी space है वोदी सारी दे अंदर जो material है वो cytoplasm है cytoplasm है कि एहें एक semi liquid है semi liquid है जिर दे अंदर cell दे लोड पैन वाले सारे समान proteins carbohydrates lipids ions जो भी एक cell ने अपना खाना पीना है energy बनानी है और सब की दे अंदर प्रेजेंट है cell दे cytoplasm दे अंदर प्रेजेंट है यानि कि cytoplasm is made up of semi liquid है semi liquid मतलब gel like material है जी दे अंदर water present है to the maximum extent ठीक है ions present ने उस तो बाद जो भी carbs proteins सब कुछ है दे अंदर प्रेजेंट है सेकेंड इस एड़े तो इलावा की प्रेजेंट है ता इक प्रोक्रेयोटिक सेल दे अंदर इनना समान तो इलावा साइटो प्लाजम दे अंदर organelles वी प्रेजेंट हुन दियाने what are organelles organelles मतलब cell दे structures जो cell दी help कार रहे ने कि मैं तेनो energy बना के दोँगा ठीक है दूसरा कहनदा मैं तेरी body जो waste material नो बाहर कर दूँगा तीसरा कहनदा मैं तेरे लिए प्रोटीन्स बनाऊंगा जो था कहनदा मैं प्रोटीन्स नो पैक कार दूँगा ठीक है तो सब ने अपना-पना काम वंड लिया जिवे मानलो सुपोजी कामीबा है तो की है युनिसेलिलर है और ही कली body दे अंदर दे अंदर दी और गनल्स प्रेजेंट उन्दिया ने साइटो प्लाजम दे विच ओर गनल्स सेल दे कम वंड लन्दिया ने कि असी एटीप बनावांगे असी प्रोटीन्स बनावांगे असी समान नो बार कर दांगे सेल दी बॉडी जो जो वेस्ट हो रहा होगा तो दाट इस नोन ऐस था और गनल्स यानि कि मैं साइटो प्लाजम नो दो कंपोनेंट्स दे अंदर डिवाइड कर रहे हैं वान इस नोन एस साइटो सोल साइटो सोल मतलब लिक्विड जिदे अंदर आयन्स, प्रोटीन, फैट्स, सब कुछ प्रेजेंट है दूसरा पाट है और गनल्स यानि कि साइटो प्लाजम दे अंदर जी दो जिज़ा प्रेजेंट ने एक ता ओधा साइटो सोल है एंड दूसरा ओधा और गनल्स वाला पाट है ठीक है, साइटो प्लाजम दा काम की है यूक्रेयोट्स दे अंदर साइटो प्लाजम दे अंदर एक मुवमेंट उन्दी है जिन्नों केंदे स्ट्रीमिंग मुवमेंट स्ट्रीमिंग मुवमेंट दा मतलब की है दा साइटो प्लाजम ओफ यूक्रेयोटिक सेल शोज स्ट्रीमिंग मुमेंट माद भी बड़ा ही स्लो मोशन रहना सेल दे अंदर मान दो मैटो कॉंड्रिया एथे प्रेजेंट है एन्हें एनर्जी क्रियेट किती एथे कोई दूसरा और गेनल प्रेजेंट है लाइक राइबोसोंस प्रेजेंट है जेकर एटीप ने बनाया अगर मालो साइटोप्लाजम हिले इना ताओ एटीप एथे पॉंचन गे कि में तो दैट इस वाइए अदर केडी मुमेंट हुंदी है स्ट्रीमिंग मुमेंट हुंदी है प्रोक्रियोट दे अंदर नहीं हुंदी क्योंकि प्रोक्रियोट को एनर्जी लई और गेनल जी नह और प्रोक्रियोटिक के यूक्रियोटिक सेल्ख डिफ्रेंश करोंगी तो ओजो प्रोक्रियोटिक सैल्दा शोल्स ग्लियर ने सारे आ नहींुच आपा बच्चे first organelle discuss कर रहे हैं साइटो प्लाजम दे अंदर organelles present ने साइटो प्लाजम हार structure नूँ energy provide कर रहे है ए सारी energy सारे समान नूँ अपने अंदर लेके बैठ था हुन आपा इदे अंदर first organelle discuss कर रहे हैं that is my toe chondria very important organelle अगर multiple choice question दे according देखिए ता this is also known as powerhouse of the cell इस organelle नूँ होर की कहन दे है powerhouse of the cell क्यों क्योंकि ये cell नहीं power generate कर रहे हैं power is ATP ATP the full form is adenosine triphosphate यानि कि thin phosphate दे bond ने चेड़े वो अपनी body new energy दे रहे है that is ATP और बना कॉन रहे है ATP mitochondria बना रहे है mitochondria कि इत्थे present है cytoplasm दे अंदर present है mitochondria किन्ने हुंदे एक cell दे अंदर और depend कर दे दो भी हो सागदे चार भी हो सागदे cell दे कामते depend कर दे अगर सेल नू जादा energy चाहिए ता जादा mitochondria होंगे अगर सेल नू काट energy चाहिए ता कर नंबर ओफ mitochondria होंगे दा नंबर ओफ दा mitochondria वेरीज अकॉर्डिंग तो दे नीड ओफ दा सेल क्लियर हुन mitochondria है जिडा अगर मैं ओधी structure दसाता एक sausage shaped organelle है sausage shaped organelle दा मतलब है कि पूरी oval नहीं हैगी मलब एमें चपता जाओ ओवल है elliptical type of the organelle ठीक है जो तो मैं इस mitochondria नू microscope दे नीचे देख्या ता मैंनू mitochondria कुछ है में दिख्या अब यह देखो दो membranes present ने हुन देखो मैं के थे छोटा जा cell बना रही है आँ cell दी membranes आं सेलड नू जीःस है है सेलड़ साइटोप्लासम है असेल अंदर mitochondria मैं इस mitochondria नू मैं नीचे देख्या है मैंनू बड़ा दिखना शुरू हो गया ठोन मैं नू माइटो कॉंड्रिया दे अंदर कुछ स्पेशल पॉइंट से एड़ करूंगे और नू मैं अधर लिखी जाओंगे इस पावर हाउस ओफ दा सेल सेल दी पावर की सीगी ATPC हुन एक डबल मेंब्रेनल और गेनल है माइटो कॉंड्रिया इजे डबल मेंब्रेनल और गेनल है ठीक मैं माइटो कॉंड्रिया नू माइक्रोस्कोप दे नीचे देख्या मैनू दिख्या भी आ रही है दी आउटर मेंब्रेन फिर मैनू लग गया भी यह दी इनर मेंब्रेन विता होगी कि लेबल कित्ता है मैं नो प्चा लेबल मान बॉकस ते अंदर लिखर है डबल मेंब्रेस थो मेंब्रेन ने आउटर मेंब्रेन अंदर ली मेंब्रेनी नंब आप्त मेंभरेंन ओ स्मूथ है शिद्धी जा रही है स्मूथ इनल मेंभ्रेन नहीं अप्रैनर बना लिया ठीके और लगे ऐंदी आंजीओ ऐसाश्योसड़ डैस और मेंधेसोफॉ membrane inner folds नूँ वैसे इनर membrane है इसारी inner membrane है अगर मैं इनू label करां तो this will be inner mitochondrial membrane पर जिड़े the folds ने पर पच क्वेस्चन आपने वाटार दा फोल्ड्स ओंदा inner mitochondrial membrane known as inner mitochondrial membrane दे उपर जो folds ने उनु की के हाज अगर these folds are known as kristi folds are known as kristi kristi दे उपर kristi दे अंदर जड़ी space है ना उस space दे उपर ना एवे करके lollipop structure दे अंदर जिवे बच्चे दे lollipop ने उंदा उपर जीरो बनी उंदे नीचे एक वान बने होंदे कुछ होवे दे structures present ने दी जार दा lollipop shaped structures present ओंदा inner mitochondrial membrane ठीक है दे अंदर present ने inner mitochondrial membrane दे पूरी दे उपर लगे पे हुंदे इनना दा कम की है इनना दो केहा जान दे oxysomes एही oxysomes ने जो की ATP दी formation दे अंदर help कर दे what helps in the formation of the ATP is oxysomes what are oxysomes oxysomes are lollipop like structures present ओंदा inner mitochondrial membrane they help in the formation of the ATP तिन नम्बर दा question पूरा कराता मैं थोनू पेला थोनू one mark चाया which organelle is known as the powerhouse of the cell mitochondria mitochondria दे अंदर जेडी inner mitochondrial membrane है ओं folded है उनना दे folds नू की क्या जान दे what is that known as kristi kristi दे उपर lollipop like structures present ने उननू की केंदे oxysomes केंदे की काम है ATP deformation दे अंदर help कार रहे ने clear हुन आजो mitochondria दे अंदर cytoplasm वरगा एक material present है just like the cytoplasm दे अंदर ions ने molecules ने सब कुछ present है जो की mitochondria दे उसारा समान present है तो mitochondria जी वे आपन nucleus दे अंदर cytoplasm दू क्या nucleoblasm cell दे cytoplasm नो क्या cytoplasm mitochondria दे अंदर जो liquid है जो दा material है उन्हों आपकेंदे mitochondrial matrix mitochondrial matrix इसमें अंदर इसमें अंदर सारे ions proteins जो mitochondria नो समान चाहिदा तो सब कुछ present है इस तो इलावा इदे कोल अपना इन genetic material present है DNA it has its own DNA लोजी इने नमाही कम करता इक हैंदा I have my own DNA my own genetic material it has its own genetic material इक हैंदा मैं अपना सारा काम अपपे करूगा ठीके बट cell के अंदा फे nucleus की करूगा तो इक हैंदा मैं कुछ कम nucleus दी help null करूँगा कुछ कम तेरी help null करूँगा ठीक है it has its own genetic material इदे कौल RNA है इदे कौल ribosomes है जो इनू प्रोटीन बना के दे रहे मतलब एक फेक्टरी दे अंदा एक नमी फेक्टरी है जो अपना काम आपपे भी कार रही है जो में फेक्टरी दे मालक दे अकॉर्डिंग भी काम कार रही है इक बड़ी फेक्टरी है उदे अंदा एक चोटी फेक्टरी है बड़ी फेक्टरी दे मालक कौन है नूकलियस है चोटी फेक्टरी कौन है माइटो कॉंड्री है माइटो कॉंड्री है के अंदा मैं थोड़ा है काम तब बड़ी फेक्टरी क्योंकि उन्हें मैंनों जगा दित्ती होई है तो इस करके मैं थोड़ा जगा मेदे अकॉर्डिंग करूँगा बाकी मैं अपना कम अपने आप भी कर लोगा That is why Mitochondria Mitochondria is known as Semi Autonomous Organal Semi Autonomous Organal ता मतलब की है Semi मतलब हाफ Auto मतलब self Normous मतलब काम करना की मैं अद्दा काम अपने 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 आपने अपने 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 अरूँगा ठीक है It is semi Autonomous Organal Clear? Even question गुछा जा सब गैं Multiple ते अंदर की which organelle in the Animal cell is known as the semi Autonomous Organal That is mitochondrial ठीक है होन अपने Core equation अंदे कि क्रिस्टे दा function की है What is the function of the 蝥 económics diagram life कारते हैं एक को और function भी एदा इनर mitochondrial membrane DO । अ हुई है क्रिस्टे दा function दा हो यहां किसे इने ATP बनाने पर इंदर mitochondrial membrane ले उप़र प्रेसेंट है तो कहां Windows इन्नर माइटोकॉंड्रियल मेंब्रेन मुड़ी होई है एदा की फंक्षन है मुड़न ता मतलव की मुड़ी क्यों है है देखो मैं पहले भी दस्यासी क्लास ते अंदर जेकर मालो मेरे आँ हैंड है मैंनु एमे रख्या होया है माइटोकॉंड्रिय है एदे अथे अथे अथ गोडिग जादा एटीप जाई देया है जय मेनु कहोड़ दाए थे उक्सिसों्स लगा दाँ तो देखो चारपञ जीओ जादा बनन लग जादा अगर मालव हो वा माईटोपॉंड्रिया दोनों मेंब्रेंज नहीं हुं दिया लोग सी मैं अग्र वेछ लगादा था तो देखो एनना दा नंबर जादा होया कि एनना दा नंबर जादा होया तो क्रिस्टे था की फंक्शन है इननर माइटोकोंड्रियल मेंब्रेन ने क्रिस्टा बनाया हो दा फंक्शन है that increases the surface area for the attachment of the more oxy-somes ताकि जिनने oxy-somes लगनगे उनने ही ATPs दी production भी जादा होगी so as to produce more number of the ATPs clear है बटे I am repeating again mitochondria is a semi-autonomous organelle it is present in the cytoplasm of the cell it has its own DNA ठीक है it's a double membranal organelle it has one smooth membrane that is known as outer membrane it has one folded membrane that is known as inner membrane inner membrane दे folds नों क्रिस्टे केहा जाम दे क्रिस्टे दे उपर lollipop like structures present ने जिननों oxy-somes भी केहा जाम oxy-somes ATP form करंच help कार दे है that is why this organelle नो powerhouse of the cell भी क्या जन्द है mitochondria दा structure भी आ गया mitochondria दा diagram भी आ गया mitochondria दे functions भी आ is that clear to everyone हुन अपपा देख दे हैं अपने notes चों बिटे cytosol की है बिटे जी दे अंदर में केहा water enzymes vitamins carbohydrates present प्रेजेंट है उस साइटो सूल है ठीक है ओर्गेनल्स की है ओर्गेनल्स सेल दे अंदर सब microscopic structures प्रेजेंट ने जो सेल दे कम करंच सेल दी help कर देने clear है हुन अपपा फर्स्ट ऑर्गेनल्स शुरू किता mitochondria mitochondria दी structure दे अंदर में की किया कि mitochondria sausage shaped ऑर्गेनल है कुछ चीजा अगर notes च नहीं दित्तिया उन्दिया तो ननो उत्थे ही notes दे उपर pencil या पैनल मार्क कर लिया करो कि यह मैं क्लास च दस्या सी क्लियर तंदी जादा sausage shaped ऑर्गेनल्स जीदिया दो मेंब्रेंज ने आउटर मेंब्रेन is smooth but inner membrane is folded फिरो था ओदे जड़े फोल्ड ने ओकी कर दे है ओ तरफेस एरिया नो increase कर दे हैं ताकि ओदे उपर ज्यादा नंबर ओफ उक्सिसोंस लग सकन जिनने ओक्सिसोंस ज्यादा होंगे ओनना ही ATP ज्यादा बननंगे that is why it is also known as powerhouse of the cell clear उस्तों बाद आजो बिटे जिड़ा माइटोगॉंड्रे दे फंक्शन्स की ने ए ता एक ता ए एटीपी फॉर्म करंच हेल्प कार दे दूसरा cellular respiration cellular respiration कि उन्हें आपने खाना घाया खाने दे अंदर आमने डाइजेस्टिव सिस्टम तुसी प्ला टैंथ ग्लास चे पढ़ोंगे डिदे फिडेस्थे सिस्टम दे अंदर ग्लूजब अन्दर ग्लूजब ऑन जा निए जो भी तुस्सी खाया है और ने ग्लूजब scanalya बला प्रोटीनsन प्रोटीन्ज्य फी चोटे चोटे पार्टिकल्स च Im से लखी में नहीं हुपना लिया हुनो जड़ा ग्लूकोज है नो टो एनर्जी की में लए बौड़ी में बौड़ी अच्टी लएं टी और साच हो थब तषिजन दा जानदी और जाना आ इस रेस्पी डेशन हो गया और वह एप सीजन बॉड़ी दे अंदर जाकि एंडर जाक मेरे इस टोड़ता लास्ट ग्लुकोस देंदा इस तो नीचे नी तोड सब्सक्ताइब्स लास्ट लास्ट ग्लुकोस देंदा था। इस ग्लुकोज ने मेरी बॉडी वे सारे सेल्स पहे हैं, 1, 2, 3, 4, सारे सेल्स है, सारे सेल्स है, ठीक है, इना दे अंदरा माइटोकॉंड्रिया पहे है, माइटोकॉंड्रिया, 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 ठीक है, ए ग्लुकोज हर सेल को चला गया, सेल घीक है हर सेले कोडल度ोज आगया अलस एक लीप्लोज एक लीप्लोज एक Siwa यह जो है दो तो अनर्जी मिलोगी तब फायदा होगा फिर उक्सील अन्दी है ब्लड स्थ्रीम जा रही है इकाव लोग जी तुसिंट आ लें औक्सीजन और अगी अक्सीजन उन्दा जां लिया हैnoc जीजान दी प्रेजस ते अंडर ग्लूकोज अक्सीजन नो देखकर खुष ऑम राटी ईन्दा श्रॉल जां 80पन वह पिलीजदा एनरजी में भी पिलीजदा एंबौर हो यह सब्सक्राइब एनरजी cabbage wildotic म他们 काट ट कमपा हमधिया और यह व्हक्राइब सब्सक्राइब एंपूर संव्हक्राइब सब्सक्राइब mould बिट ब्रॉलSteans इफी होज बुकोज आपक मेल मिềnकोंड्र कर दिनी बिद hy कि इन ऑन ऐ इंट प्लुकोज एइन त्लुल्र रेस्पीR liberation the mitochondria is helping in the cellular respiration that is the point mitochondria is helping in the ATP formation that is the point am I okay shall we move on सब मुग लियार है mitochondria ठीक है बटे next organelle अपा discuss करांगे बटे वैसे in your notes which organelle is given at the end mitochondria तो बाद अपानू chloroplast दिता होगा है but chloroplast में क्या सी अपा plant वाली organelles बाद ची करांगे तब अपा chloroplast बाद ची discuss करांगे ठीक है next we will do is next we will go for the endoplasmic reticulum next I will go for endoplasmic reticulum what is your homework today थोने सबने mitochondria दा पूरा सोना सोना diagram ड्रोगरने mitochondria दा structure लिखने जो जो points में दसे हो points ची बनाना है पैरा नी बनाना point number one it is double membranal organ point number two it is semi autonomous क्योंकि अदेको अबना DNA point number three its inner membrane is folded point number four that has that is known as criste criste bears oxysomes oxysomes helps in the formation of ATP last जी लिख दिया functions of mitochondria मैं चेक करूंगी काल मैं class ची पहले आम दी 10 minutes first 10 minutes मैं किसे तो भी बोडते या verbally कोई भी question पुछ साग दिया from the mitochondria then we will move on next organelle in the cytoplasm of the cell we are going to do is endoplasmic reticulum endoplasmic reticulum endoplasmic reticulum किये बैटे एक network है cell दे अंदर present है nucleus दे colon ही शुरू हो जान्द है nucleus दे colon ही शुरू हो जान्द है nucleus दे colon हो शुरू के cell बैड जान्द है what are ribosomes दो भाद चरांगे बस फिल्हाल एंदर को कि ribosomes बैड जान्द है हुं देखो किसे surface दे उपर कोई चीज आके लग जाए तो रफ जोगी न ओ यह में लगगा दूरों कि पिंपल्स होए पे उन्द है that is rough in the appearance किसे surface दे उपर कुछ भी नहीं होगा जिनना nucleus तो दूर जाए जाओगा ओदे उपर कुछ भी नहीं होगा that will be known as smooth endoplasmic retic clear है हुन अपा पहले draw कर देया cell this is the cell हुन जो जो अपा कर लिया A cell membrane है तो नो ना ले diagram बार बार बना के दखा रही है A cell दा cytoplasm है A cell दा nucleus है nucleus दे अंदर nucleoplasm है तो या genetic material present है हुर अपा ने की कितना हुने mitochondria present है ठीक है हुन में की कह रही है कि nucleus दे colic network present है चारो पास से present हुन दे nucleus दे this is the folded आहीं लग दा है कि nucleus दी membrane ही उपर जाके fold होना शुरू होगी तो fold हुन्दी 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 उपर cell membrane तक ही पहुंचनी शुरू होगी चारो पास से present है दो भी present है दो भी दो भी present network like structure ठीक है this network like structure अगर मैंनू बाहर द्रॉब कर रही है I am drawing it outside आलो this is the network like structure एक जिनना nucleus दे coal हुन्दे है coal हुन्दे है न ओदे उपर ribosomes आके बैठ जांदे है क्यों? एदा reason दास दिनियत होनों है reason की है अपनी body दे अंदर न nucleus order कर दे nucleus कर दे आप protein चाहिए है बनाओ चलो लग जो nucleus ने message देता protein factory कौन है ribosome जे कर माल लो protein factory दूर बैठे होगी तो उस message नो जान चाटाइम लगोगा न और message रस्ते चटूट भी साद है break हो साद है माल लो स्कूल दे प्रिंसिपल ने को इन सर्कुलर देता कि जा के फलानी मैडम तो साइन करा गया हो हाना जे प्योन नो रस्तेच कोई हो टीचर ने रोक लया और पूलता सकती है ना क्या काम देना सीगा हाना क्या कहना था मैं भूल गई कई वारी देखो प्रिंसिपल ओफिस ने मैसेज एन प्योन पजय जान दे प्योन पुल लाकी रुखांगे रस्तेच नी रुखना नी तो मैं पुल जहूँगा हाना जे माल लो ओव मैडम दा रूम जमी प्रिंसिपल ओफिस दे बार ही हो है फिता एक मिंटी लगोगा ना प्योन पुल्लूगा मी नियों बस अथो दिया अनाल दिना लो थे पोँच गया यह सो नो हना एमें सेम ना राइबोसोम्स प्रोटीन फेक्टरीज हुंदे है उन्हाने प्रोटीन बनाना हुंदे दिया ने ओडर दिन दे आप रोटीन बनाओ ठीक है उन्हान मैसेज नो लैन लहीं राइबोसोम्स बार ही बैठ जानदे है ओं एंडोप्लास्मीक रेक्टीकुलम दे उत्ते आगी बैठ जानदे होगे लोगोशी है उत्ते ही बैठ गे ठीक है तो राइबोसोम जेड़ा नू नहीं हुंते तो दाट इस वाइए दो एंडोप्लास्मीक रेक्टीकुलम जेडे उपन राइबोसोम्स अटैचेट ने when the ribosomes are attached on to the endoplasmic reticulum that gives it the appearance of rough surface that is known as rough endoplasmic reticulum and the endoplasmic reticulum which is away from the nucleus that gives it the appearance like a smooth structure that is known as the smooth endoplasmic reticulum clear now let's see the endoplasmic reticulum is a complex network like structure which has two types the ribosomes present the rough and not present the smooth now the body if you see microscopically there are three parts one is seen as flat one is seen as tube and the other is not connected right? one side one side because this is the packaging of proteins which helps the protein that ribosome has made that protein goes inside and put the back in the back and put the back in the back and then put the back in the back and then put the back in the back इनदे साइ टे लोड़ा हखे चला जननने थाहिं है अन्य थिन पार्ट रहा है कि नु जूड्य है अंदर, that is called as vesicle, endoplasmic reticulum has three structures in it, sister ने, long flat tubes, tubules, जो ना उट tubes नो जोड़नगे, and vesicles, जो bulges बनगे, they are called as the vesicles, clear, that's all about the endoplasmic reticulum, एदे functions की ने, एप्रोटीम्स दी पैकेजिंग दे अंदर, ते प्रोटीम्स दे ट्रांस्पोर्टेशन दे अंदर भी हेल्प कारते है, ट्रांस्पोर्टी होगे ने एक तरीके ने, बनाया, एने, पैक एने किता, फिर एने उस साइटोग्लासम जो छड़ता, rough endoplasmic reticulum हेल्प कारते है, पैकेजिंग दे अंद smooth endoplasmic reticulum, lipids दी, fats दी पैकेजिंग दे अंदर, help कर, that helps in the packaging of the lipids, clear है बेटे, ता अपने को ले lipid synthesis, protein synthesis दे अंदर help कर दे, इस तो ही लावा, ए बोडी चो कुछ, waste material नो, cell दे अंदर, अगर कोई drugs, toxins चले जान दे है, ता उनना नो, बार कड़न च भी help कर दे, it helps in the detoxification of the cell also, clear है, ता इस तो ही लावा, अपने को ल, एहे, lipids दे, proteins दी, formation दे अंदर help कर, packaging of lipids, packaging of proteins, formation of lipids, formation of proteins दे अंदर, and detoxification of the cell दे अंदर, help कर दे, that is known as endoplasmic reticulum, am I okay, ठीक है, sufficient है, के हो चली है, next, क्रादा गॉल जाएं बाडी, no, ठीक है, चलो, थोड़ा homework की हो गया, homework दे अंदर, तुसी सरफ mitochondria ही करके आने, endoplasmic reticulum, अपकाल दी क्लास ते इछड़ांगे, क्योंकि mitochondria चो, both questions आंदे पेपर्च, endoplasmic reticulum चो, ता ही आंदे, differentiate between SCR and RER, ठीक है, इदे, डिफ्रेंसिस आं होगा, differentiate between SCR and RER, ठीक है, ता, अज बेसिकली कार किया ही हो, mitochondria ते ही कहा चाल कारे ही हो, differentiate between RER and SCR, ठीक है, next we will continue in tomorrow's class, पहले काल में oral test लऊंगी, then we will move on,